नमस्कार दोस्तो मोटिवेशनल बेंकर में आपका स्वागत है दोस्तो हमें आपके लिए जी आईबी, सी आईबी और प्रिम प्रोमोशन का वन इस्टॉप सॉलुशन ये वीडियो खास तोर पे हम उन मित्रों के लिए बना रहे हैं जो जी आईबी का एक्जाम दे रहे हैं कर रहे गया है देखिए आप सभी को पता है अब अपने पास में एक अटेम्ट बचा है पुराने सिलेवस से एक्जाम देने के लिए हमारे पास ओनली वन अटेम्ट बचा है यानि कि नवंबर 22 का जो एक्जाम होगा आपको पता एक्जाम डेट्स ऑल्री आई-ई-ई-ई- चार-AV का पेपर है अब देखिए यह जो पेपर होते हैं अब चूंकि हमारे पास एक ही अटेम्ट बचा है तो हमको इस्ट्रेजी बनानी पड़ेगी कि हमको एक्जाम को कैसे क्लियर करना है जो जो लोग नए जोइन किये हैं उनको भी मेरी इसला है एक अटेम्ट है तीन पेपर पास करना आसान है और मैं आपको कहता हूं कि जी आई भी बहुत टफ नहीं है हां एकाउंट का पेपर है जो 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 केंडिडेट जो नोन कॉमर्स बेग्राउंड से हैं हालांकि बेंकिंग में ये भी फैक्ट है कि 95% जो बेंकर्स हैं वो साइंस बेग्राउंड के ह ठीक है ना फिर भी हम कॉमर्स की बात करते हैं चूकि एकाउंट का पेपर है तो हम मानके चलते हैं ये कॉमर्स का पेपर है परन्तु याद रखें जी आई भी का एग्जाम 12th Standard का एग्जाम है बहुत आसान पेपर होते हैं आप आसानी से इसको पास कर सकते हैं ठीक है और आदे कि यह सबसे मजडार बात ही है कि इस बार जो जी आई भी का एग्जाम हुआ है उसमें केंडिडेट पास तो हुए है सबसे अच्छी बात यह है कि maximum गेट जो बाकी पेपर में पास नहीं कर पाए परना तो एक बीका पेपर करीब करीए सारे केंडिट का जितने भी के हम से जुड़े हुए हैं वो एकाम कर गए तो यह सोच कर में चलिए कि अब्र चाहता है अब देखें बहुत सारे कैंडेर समय कुरे करते रहते हैं कि सर इसके रेगिस्टेशन कब शुरू हों गया मैं आपको बता देता हूँ IABF की website पे सारी जानकारी आपको available है registration शुरू होंगे आपके 1st of September से 19.2022 से 7th November तक उपन रहेंगे normal fees से आप 100 rupees penalty देना चाहते हैं तो 8th of September से 14 September तक उपन रहेंगे और 200 की fees के साथ में 21st September तक उपन रहेंगे 21st के बाद में chances से registration बंदो जाएंगे कई बार IABF परिस्तितियों को देखते हुए इसको extend भी कर देता है ठीक है अब देखी ये paper हैं आपके 3 old syllabus के और ये paper हैं आपके 4 नए syllabus के अब आप समझेए आप old syllabus से clear करना चाहते हैं पर पास करना आसान रहेगा चार पर पास करना आसान रहेगा दूसरी बात ये रहेगी चूंकि नया syllabus आएगा नई books आएंगी नई video library जाएंगी video libraries भी बनने में टाइम लगता है तो हो सकता आपको दो चार बहिने तक content उपलब ना हो या content उपलब दो तो वो उतना इस्तर का ना हो जिस label का content होना चाहिए तो मेरी आप सभी को सला है कि यह जो तीन paper हैं उनको आप पास करें अब देखिए अब हम strategy बनाएंगे कि हमको paper pass कैसे करने हैं देखिए हमारे तीन paper हैं पहला paper है मेरा PPB का principle and practice of banking दूसरा paper है मेरा account and finance for banker और तीसरा है legal and regulatory aspect of banking जिसे हम LRAB कहते हैं यह जो paper है यह काफी आसान है easy paper है और syllabus भी इसका छोटा है short syllabus है बहुत बड़ा syllabus नहीं है ठीक है PPB का जो paper आपका होता है वो pure banking है देखिए जो लोग पहले से bank में काम कर रहे हैं कुछ candidate ऐसे होंगे जिनको 5 साल हो गए कुछ ऐसे होंगे जो 10 साल हो गए कुछ ऐसे होंगे जो new join ही है ठीक है तो जिनको 5 5-10 साल हो गए उनका 50% paper तो ऐसे ही उनको आता है उनको कहीं पढ़ने की जरूत नहीं है अगर उनको वह exam देते हैं तो अकसर कर देखा जाता तो 40 से 45 के बीचे marks ले आते हैं अब यह जो gap है आपका 5 यह 10 number का वो आपको fill करना है उसके लिए आपको तयारी करनी पड़ेगी ठीक है LRAB का जो paper है बहुत आसान है काफी छोटा syllabus होता है तो इसके लिए हम कम time भी दे सकते हैं ठीक है तो हम strategy बनाएंगे कि PPB का जो paper है वो हमको एक महीने में खतम करना है LRAB का जो paper है उसके लिए हमारे 20 दिन काफी है तैयारी के लिए और AAB का जो paper है उसके लिए हम maximum 2 months का time लेके चल रहे है तो 2 plus 1 3 and 20 days यानि 3 and half month में हम किसी भी हालत में तीनों papers को cover कर लेते हैं जो candidate नए है देखे जो candidate नए है उनके लिए plus point है उनके लिए plus point है देखो जो नए candidate है उनको मेरी सला है कि नवंबर वाला जो एक्जा में उसको apply करें तीन paper के साथ में JIB पास करने उनको plus point क्या है उनको plus point देखो पहला plus point उनका क्या है कि उनको अभी अभी चूगी वो exam दे के आए है रिसेंटली उननोंने जोइन किया है तो उनको reading की habit है उनको पढ़ने की आदा तो उनका sitting बहुत अच्छा है दूसरा plus point क्या है आप ये दिमाग में हमेशा बिठा के तीसरा plus point ये है कि JIB के exam में अभी काफी time है अभी June end चल रहा है आपको देखे जुलाई, August, September, October और चुकि आपका 12 को paper शुरू होगा तो करीब करीब 10 दिन, 12 दिन आपको वहां मिलेंगे यानि 4 and half month है 4 and half month में छोटे-छोटे 3 paper पास करना आपके लिए काफी आसान रहेगा अब देखिए इसमें भी और अच्छी बात क्या है जो एक guess work है कोई guarantee इसकी नहीं दे सकता हो सकता है आप थीन जो paper है उसमें से 2 paper pass कर पाए है अब चुकि इस लेवस चेंज हो रहा है तो हो सकता है कि IABF उन candidates को मौका दे दे जिनका एक paper रह गया है तो उनको एक additional chance दे यह बहुत सारी possibility और भी बनती है कि जो नया syllabus implement होगा उसमें कुछ relaxation दे यह सारी possibilities है पर अभी हम उन possibilities को लेके नहीं चलेंगे positive रहे नवंबर बाला जो एक्जाम है उसके लिए September में जब भी registration open हो जाएंगे तब इसको apply करना है आपको चाहे आपने recently join किया है चाहे आप join करने व पेपर से में जब आप join कर लेंगे और आपका paper pass हो जाएंगे तीनों तो आप institute को लिख दीजे तो institute आपका dbf को giv में convert कर देगा और आपको accordingly उसका increment बिल जाएगा तो तैयारी दोस्तों आपको अभी से शुरू करनी पड़ेगी और तैयारी के लिए हम आपके साथ में है हमारे तीनों papers की video library प्लस mock test और प्लस e-pdf e-book जिसको हम कह सकते हैं वो हम update कर रहे हैं देखें जो आपको नवंबर का exam होगा उसमें 30 जून तक अपडेट आएगा टीम हमारी लगी हुई है फर्स जुलाई को नए pdf upload हो जाएंगे website पर जिन्होंने purchase कर लिया है उनके लिए भी और जो अभी purchase करने के process में उनके लिए फर्स आफ जुलाई को हम नए pdf upload कर देंगे जहां भी हमको replacement की जरूत है उस पर भी काम चल रहा है कोई भी video जहां पर minor changes है major changes है major changes है वहाँ पर हम change करेंगे mock test को भी review किया जा रहा है उनमें भी जो changes होंगे वो सारे changes आपको फर्स जुलाई के बाद में updated मिलेंगे तो अच्छा content पड़ें चाहे आप हमारा content पड़ें चाहे कहीं और से content purchase करें पर तो आपको मेरी सलाए कि अच्छा content पड़ें फ जाते हैं GIV तो बहुत छोड़ी सी चीज़े इसलिए positive रहें नए syllabus पर जाने की वजाए आप कोशिश करें कि पुराने syllabus से जाइवी को clear कर लें तो जब आपका जैवी क्लियर हो जाएगा तो फिर आप CIV करें नए syllabus से CIV में भी पांच पर हो जाएंगे दिन की जगे जाता नहीं करें आप अगर पुराने syllabus से पास कर गए तो आप मान के चलिए कि आपका एक साल बच गया और आप समझे एक साल में जो आपको increment बिलेगा वो fees के comparison में कुछ भी नहीं है इसलिए मेरी फिर से आपको सला है कि पुराने syllabus से नवर्मबर एक्जाम जरूर दें जो वो भी जरूरी है पर अंदू इतना भी विजी नहीं रहते कि हम अपने लिए time नहीं निकाल पाएं या अपनी studies के लिए time नहीं निकाल पाएं तो मेरी आप सभी को सला है कि ये पुराने syllabus से जो तीन पेपर आपके होने वाले है PPB, AFB और LRAB उसको आपको attempt करना है चाहे आ आप पास कर सकते हैं नवंबर एक्जाम में ये भी पॉसिबिल्टी है कि नवंबर का एक्जाम जो IIBF लेगा वो comparatively easy हो सारी सारी पॉसिबिल्टी बनती है हो सकता है आपको एक extra chance मिल जा हो सकता है कुछ इसमें relaxation दे अगर आपके एक दो पेपर पास होते है तो बहुत सारी possibility बनती है इसलिए किसी भी हालत में आपको नवंबर attempt skip नहीं करना है जो लोग IIB की तैयारी कर रहे हैं उनको IIB के तीनो पेपर देने और हमारी कोशिश ये रहेगी कि साड़े चार मेने की इस तैयारी में हम IIB के तीनो पेपर पास कर दे हमारी पूरी टीम आपके साथ में ह जब भी आपको कोई डाउट आएगा आप हमें WhatsApp कर सकते हैं वहां से हम आपको according reply करते हैं हम अगर यह भी वकेरा के ज्यादा query होती है तो वीडियो बनाके upload करते हैं या live class ले ले लेते हैं हम सारा cover करते हैं तो आपको मेरी इसला है एक वार हमारी website www.motivationalbanker.com को जरूर करें उनके लिए separate telegram channel लें तो all the best to you candidates सभी को बहुत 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 बदाईयां बहुत बहुत शुब कामना हैं कि आप November का exam अच्छे marks के साथ पास करें तीनो पेपर पास करें और JIB का जो exam है उससे free हो जाएं फिर हम आपको CIB की तयारी कराएंगे CIB के लिए बहुत सारी queries हमारे पास आती हैं जितने भी candidate हमारे thousands of candidates जो JIB कर चुके हैं वो हमको पूछते हैं सर आप ही का CIB का video library हमें चाहिए तो उनको मेरी सला है कि हमारी team already लगी हुई है CIB के papers के लिए जल्दी ही आपको जैसी syllabus चेंज होगा उसके बाद में हम कोशिच कर करेंगे कि आपको CIB के भी एक दो तीर पेपर जो भी possible है वो provide कर दिये जाएं ओके friends so all the best to you and thank you very much for watching this video